नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, आज की ये जो वीडियो है ये बड़ी ख़ास और इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको चार पाँच रुपये के copper nickel के नौ ग्राम वज़न के ऐसे सिक्कों की जानकारी देने वाला हूं जिनकी market value A U N C condition में या यू एन सी कंडीशन में एक लाख रुपए से ऊपर है या एक लाख रुपए तक है। लगभग मान के चले अगर आपके पास ये सिक्के ए यू एन सी या यू एन सी कंडीशन में है तो नुमिस्मेटिक मार्केट में इन पाँच रुपये की वैल्यू एक लाख रुपए होगी लगभग। कौन से सिक्के हैं एंड तक देखें। आज की इस वीडियो में एक सिक्का आपके लिए भी लाया हूं, अगर वो सिक्का आप अपने कलेक्शन में ऐड करना चाहते हैं तो वो सिक्का आप मुझसे ले सकते हैं अपने कलेक्शन के लिए। एक्चुअली दो सिक्के हैं मेरे पास, एक सिक्का अगर आप अपने कलेक्शन के लिए लेना चाहें तो ले सकते हैं। दोस्तों, इन सिक्कों को देखते हैं रिवर्स साइड से, सभी सिक्कों को देख लेते हैं रिवर्स साइड से। और दोस्तों, ये वो सिक्के हैं जो बहुत ही लो मिंटेज के सिक्के हैं। इसमें ये तीन सिक्के जो देख रहे हैं आप, पाँच रुपए के नौ ग्राम के सिक्के हैं ये चारों, ध्यान रखना आप, copper nickel के। ये तीन सिक्के बॉम्बे मिंट की तरफ से जारी किए गए। First war of independence, स्वतंत्रता संग्राम का दो हज़ार सात का सिक्का, Dandi March copper nickel दो हज़ार पाँच का सिक्का, ये भी बॉम्बे मिंट से है, और khadi village industries commission copper nickel का ये सिक्का भी बॉम्बे मिंट से। तो ये तीन सिक्के बॉम्बे मिंट की तरफ से इशू किए गए और ये सिक्का इशू किया गया crop science का सिक्का, जिस पर हिंदी में लिखा होता है द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय फसल विज्ञान Congress उन्नीस सौ छियानवे में कोलकाता मिंट की तरफ से सिक्का इशू किया गया। ये चारों ही सिक्के आम चलन के सिक्के हैं, लेकिन नुमिस्मेटिक मार्केट में इनकी वैल्यू, यानी जो कोइन का कलेक्शन करते हैं, जो कलेक्टर्स की नज़रों में इन सिक्कों की क्या वैल्यू है, अगर बड़ी बड़ी जो एग्जीबिशंस लगती हैं उनमें सिक्के लेकर आप जाएं तो आपको अच्छी खासी कीमत मिल सकती है। अगर आप किसी कॉइन कलेक्टर को, कॉइन डीलर को भी ये सिक्के देंगे तब भी आपको बहुत अच्छी वैल्यू मिलेगी। एक बात और, इन चारों में से कोई भी सिक्का अगर आपके पास है और वो आप बेचना भी चाहते हैं तो मैं उस सिक्के का बायर हूं, मैं आपसे वो सिक्का खरीदूंगा। बस ध्यान आप ये दें, copper nickel के सिक्के होने चाहिए नौ ग्राम वजन के। तो इन सभी सिक्कों को कॉइन होल्डर में से निकाल लेता हूं, फिर बेहतर तरीके से आपको इन सिक्कों की जानकारी दूंगा।
तो दोस्तों ध्यान से देख ले इन पाँच रुपये के चारों सिक्कों को। ये आम चलन से मिले हुए सिक्के हैं, लेकिन इनकी लो मिंटेज के कारण, इनकी दुर्लभता के कारण इन सिक्कों की कीमत काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। मैं काफ़ी बार आपको बता चुका हूँ, अगर कोई पाँच रुपये का सिक्का बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की वैल्यू रखता है नुमिस्मेटिक मार्केट में तो ज़रूर उसमें कोई ख़ास बात होगी। कोई भी सिक्का अगर रेयर होता है तो उसके पीछे कारण बहुत सारे होते हैं। उसका मेटल, उसकी मिंटेज, उसकी अवेलेबिलिटी, डिमांड, सप्लाई, ये सारे बहुत सारे फैक्टर होते हैं। स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं, ये कुछ कारण होते हैं जिसकी वजह से कोई भी सिक्का काफ़ी ज़्यादा महंगा बिकने लगता है। तो ऐसा नहीं है क्या कोई पाँच रुपये का सिक्का है उसकी वैल्यू आपको बीस हज़ार रुपये बताई जा रही है तो वो सब फ्रॉड है, झूठ है, ऐसा नहीं है। जब आप एक मुद्रा शास्त्री, एक नुमिस्मेटिक बनेंगे, सिक्कों पर स्टडी करेंगे, एक नुमिस्मेटिक जब सिक्कों पर स्टडी करता है तो उसको पता चलता है कौन कौन से सिक्के लो मिंटेज के हैं, कौन से सिक्के कम बने, किन सिक्कों की छपाई कम हुई, तब उसको पता चलता है ये सिक्के क्यों कलेक्शन के लिए अच्छे हैं, संग्रह के लिए अच्छे हैं। ये चारों ही सिक्के जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा लो मिंटेज के सिक्के हैं। इनमें कोई सिक्का तीन हज़ार बना, कोई पाँच से छः हज़ार बना, कोई पाँच से दस हज़ार की मिंटेज हुई, कोई सिक्का ग्यारह हज़ार छपा। इस तरह के ये सिक्के हैं। ये जो ऊपर आप सिक्का देख रहे हैं सबसे ऊपर khadi विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन का, ऐसा कहा जाता है कि तीन हज़ार मिंटेज copper nickel के सिक्कों की हुई मुंबई मिंट की तरफ से। ऐसे ही ये सिक्के हैं जिनकी अलग अलग मिंटेज हुई, किसी की पाँच से छः हज़ार मिंटेज हुई, किसी की आठ से दस हज़ार, किसी की ग्यारह हज़ार। इस वजह से ये सिक्के हो गए हैं दुर्लभ, क्योंकि इतनी लो मिंटेज के सिक्के अगर बाज़ार में उतरेंगे तो ये सिक्के सभी तक नहीं पहुंच पाएंगे। और ये वो सिक्के हैं कि अगर आप लाखों सिक्के भी छांट लें ना पाँच रुपये के, तब भी कोई गारंटी नहीं है कि उनमें आपको इन चारों में से एक भी सिक्का मिल जाए, क्योंकि ये सिक्के अपने आप में काफ़ी ज़्यादा खास हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा रेयर हो चुके हैं अपनी दुर्लभता के कारण। ध्यान, ध्यान से देख लें, ये copper nickel के हैं चारों सिक्के, सिक्योरिटी एज के साथ आते हैं चारों सिक्के। एक बार मैं आपको इनकी एज दिखा देता हूँ, ये ध्यान से देख लें आप, चारों सिक्कों में सिक्योरिटी एज देखने को मिलता है। और आजकल बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा है कुछ सिक्कों में, जैसे khadi Village के सिक्के हैं या first war of independence के सिक्के हैं या ये Dandi March के सिक्के हैं। तो जो यूएनसी सेट के सिक्के आते हैं उसमें एक नया कलेक्टर कंफ्यूज हो जाता है कि ये यूएनसी सेट का सिक्का है या Circulation स्ट्राइक वाला सिक्का है। उसके लिए सिक्कों पर बारीकी से स्टडी करनी पड़ेगी। वीडियो में काफ़ी बार बता चुका हूँ क्या-क्या देखना होता है जिससे हमें पता चल सके क्या Circulation स्ट्राइक वाला सिक्का कौन सा है, यूएनसी सेट वाला सिक्का कौन सा है। मिंट मार्क को बारीकी से देखें आप, पूरी लिखावट को अच्छे से समझें, पोर्ट्रेट का चित्र का डिज़ाइन देखें, ओवर्स रिवर्स को बहुत बारीकी से स्टडी करें, क्योंकि कुछ स्टडी आपको अपने एंड से भी करनी होगी।
अगर आप ये चाह रहे हैं कि सब कुछ पूरी एक एक बारीकी, एक से लेकर सौ तक सारी चीज़ें आपको कोई सामने वाला ही बता दे, तो फिर आपने अपने एंड से क्या स्टडी करी, ये भी एक सोचने का विषय है। तो खुद से भी आप थोड़ी स्टडी करें। ये नहीं है कि किसी ने कुछ बता दिया और वही मान लिया है। जो बता रहा है, या अगर मान लीजिए जो बता रहा है आपको उसकी जानकारी में कुछ कमी हुई तो फिर आपके साथ गड़बड़ होने के चांसेस हैं। तो आपको अपनी स्टडी मजबूत करनी पड़ेगी। अपनी स्टडी इतनी मजबूत कर लें आप कि किसी दूसरे व्यक्ति की ज़रूरत ही ना पड़े। तो ये चारों सिक्के आम चलन से प्राप्त किए गए हैं। बहुत मुश्किल से ये सिक्के आम चलन से मिले। और इनकी कंडीशन देखें आप कितनी अच्छी कंडीशन है। एक बार इस सिक्के पर नज़र डालें ज़रा, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ इस सिक्के की फ़ोटो आपको। ये देखें, khadi Village, खादी और ग्रामोद्योग आयोग के जब 50 वर्ष पूरे हुए उसकी थीम पर ये copper nickel के सिक्के मुंबई मिंट की तरफ से इशू किए गए। और ये सिक्का है बहुत ही ज़्यादा रेयर, दुर्लभ, खास। तीन हज़ार मिंटेज इस सिक्के की हुई, इसी वजह से सिक्का बहुत रेयर बन जाता है। तो ऐसे ही ये कुछ पाँच रुपये के अलग अलग सिक्के हैं, स्मारक सिक्के हैं, जो कि अलग अलग थीम पर जारी किए गए। ये देखिए Dandi March का सिक्का है। महात्मा गांधी और उनके सहयोगियों के साथ दांडी यात्रा, Dandi March करते हुए दिखाया गया है सिक्के पर। ऐसे ही ये स्वतंत्रता संग्राम वाला सिक्का है। जब भारत से, भारत को अंग्रेजों से आज़ादी दिलाने के लिए इन स्वतंत्रता सेनानियों ने उनसे लड़ाई की, अपना बलिदान दिया, तो उसी की याद में ये सिक्के जारी किए गए। नीचे देख सकते हैं, यहाँ लिखा है अट्ठारह सौ सत्तावन से लेकर 2007 और ऊपर लिखा है 150 ईयर्स, यानी कि जब स्वतंत्रता, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम को 150 वर्ष पूरे हुए तब मुंबई मिंट ने copper nickel के सिक्के जारी किए गए। इसमें आप यहाँ देख सकते हैं बहादुर शाह जफर, जिसको अंतिम मुगल बादशाह कहा जाता है। ऊपर देखे झांसी की रानी का चित्र और यहाँ पर तात्या टोपे का चित्र। यहाँ पर तोप के साथ कुछ सैनिक दिखाए गए हैं नीचे। तो ये स्मारक सिक्के हैं जो कि अलग-अलग थीम पर जारी किए जाते हैं, अलग-अलग समय को याद करने के लिए सिक्के जारी किए जाते हैं। जो भी घटनाएं हुई किसी चीज़ को कॉमेमोरेट करने के लिए सिक्के इशू किए जाते हैं। तो ये पाँच रुपये के चार ऐसे सिक्के हैं जिनकी कीमत अगर ये सिक्के आपको मिले ए यू एन सी या यू एन सी कंडीशन में, ए यू एन सी में भी ना हो या एक्स्ट्रा फाइन प्लस में हो ये सिक्के चारों, तो इनकी कीमत लगभग अस्सी हज़ार से एक लाख टच करेगी। और अगर हो बिल्कुल यू एन सी कंडीशन के Circulation स्ट्राइक वाले, तो आराम से एक लाख रुपए की कीमत जाएगी इन चारों सिक्कों की, पाँच रुपए के। तो ये सिक्के अपने आप में काफ़ी ज़्यादा खास हैं, ये सिक्के अपने आप में काफ़ी ज़्यादा दुर्लभ हैं। फ्यूचर में इन सिक्कों की कीमत और तेज़ी से बढ़ेगी क्योंकि कलेक्टर्स बढ़ेंगे, सिक्के की क्वांटिटी इतनी अवेलेबल नहीं है, अवेलेबिलिटी कम है, कलेक्टर्स बढ़ेंगे तो पूर्ति कैसे हो पाएगी, सभी तक ये सिक्के कैसे पहुंचेंगे, तो कीमत बहुत ज़्यादा हाई जाने वाली है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक सिक्का लाया हूं आपके लिए khadi Village का। ये Circulation से मिला हुआ सिक्का है आम चलन का। अगर ये सिक्का आप अपने कलेक्शन में ऐड करना चाहते हैं, आप अपने कलेक्शन में रखना चाहते हैं, बहुत ही लो मिंटेज का सिक्का है, अच्छा सिक्का है, बस थोड़ी मिट्टी है सिक्के पर। सिक्के को साफ़ करना, क्लीन करना ठीक नहीं रहता है। क्लीन कर दूंगा तो सिक्का अच्छा दिखने लगेगा, लेकिन क्लीन करना ठीक नहीं है। जैसा नेचुरल सिक्के का कलर है वैसा ही रहने दें तो ज़्यादा अच्छा है। डिटेल एकदम स्पष्ट है, लिखावट, चित्र हिंदी में अगर आप ऊपर पढ़ेंगे तो साफ-साफ दिखेगा खादी और ग्रामोद्योग आयोग, नीचे khadi and village industries commission 50 years, सब कुछ स्पष्ट तरीके से दिख रहा है। बस मिट्टी है, हल्का सा काला दिख रहा है, बाकी सिक्के में कोई खास कमी नहीं है। तो सिक्का अगर आप खरीदना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए तो ऊपर दिया गया मेरा ये व्हाट्सअप नंबर है और मेरी ईमेल आईडी है। मुझे व्हाट्सअप करें, मेरी ईमेल आईडी पर मुझसे संपर्क करें और ऐड करें अपने कलेक्शन में रेयर दुर्लभ सिक्का। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो, ये जानकारी कैसी लगी और मेरे कलेक्शन के ये चारों सिक्के देखकर आपको कैसा लगा? जो भी नए कलेक्टर्स मेरी ये वीडियो देख रहे हैं उनको जानकर काफ़ी ज़्यादा हैरानी होगी, क्या पाँच रुपये के चार सिक्के एक लाख रुपए तक भी कीमत जा सकती है इन सिक्कों की। तो ये बड़ी अपने आप में काफ़ी आश्चर्य वाली बात है, क्योंकि जाहिर सी बात है सिक्के इतने कम छपे हैं न्यूमिस्मेटिक मार्केट में, कलेक्टर्स के बीच ये सिक्के काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर्स हैं। कलेक्टर्स ढूंढते हैं सिक्कों को अपने कलेक्शन में ऐड करने के लिए, इसी वजह से इनकी कीमत जा रही है आसमान पर। किसी कोइन एग्जीबिशन में अगर आप जाएं तो एक बार आप इन सिक्कों का ज़रा रेट पता करें, चाहे वो khadi Village का सिक्का हो या crop science का सिक्का हो या Dandi March या first war of independence, एक बार ज़रा Circulation स्ट्राइक सिक्के का रेट पूछना आप और बोलना कि यूएनसी कंडीशन में कितने का होगा, फिर देखो आपको क्या रेट सुनने को मिलेगा। बीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार, इस तरह का रेट सुनने को मिलेगा आपको। ये बिल्कुल सच फैक्ट बता रहा हूँ आपको। एग्जीबिशन में जाएं, ट्राई करें, आपको अपना आप समझ में आ जाएगा। दोस्तों, आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना, और ये भी बताना क्या आपको कभी इन चारों में से कोई सिक्का आम चलन से मिला, और अगर नहीं मिला है तो इन चारों में से अगर कोई सिक्का आपने खरीदा अपने कलेक्शन के लिए तो वो कितनी कीमत पर खरीदा आपने, किसी एग्जीबिशन से, किसी कोइन डीलर से, किसी कोइन कलेक्टर से। सभी के कमेंट रीड करूंगा, रिप्लाई करूंगा। और आज की वीडियो ये जानकारी कैसी लगी, इन चारों दुर्लभ सिक्कों को एक साथ एक वीडियो में देखने पर आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना। दोस्तों, आज की इस वीडियो को मैं ही ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।